दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। तो जितने भी सारे सेमेस्टर वन के स्टूडेंट्स हैं जिसका रिजल्ट आया है और आप लोगों ने चेक किया, या तो आप लोग पास होंगे या फेल या promoted. तो ये तीनों स्टूडेंट्स को अब आगे क्या करना है उसके बारे में हम आज जानकारी देने वाले हैं, ठीक है। या तो आपका result pass में होगा, या तो फेल होगा, या तो promoted होगा, ठीक है। अब ये तीनों students को आगे करना क्या है वो मैं आप सभी को बताऊंगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि पास result में कब आता है, फेल कब आता है और promoted कब आता है, ठीक है। आखिर क्या रीज़न हो जाता है जो students का किसी को पास मिलता है, किसी को फेल मिलता है और किसी को promoted मिलता है, इसका रीज़न क्या है, ठीक है। तो हम एक एक करके समझेंगे, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो भी students promoted होते हैं इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। आखिर जो यूनिवर्सिटी वो result में promoted क्यों लिख देता है। देखो मैं आप लोगों को एक सिंपल तरीका बताता हूँ, ठीक है। जब आप लोग मान लो कि सारे एग्जाम दिए हैं, सारा सब्जेक्ट का इंटरनल आने के कॉलेज में भी जाकर के सारे एग्जाम दिए हैं, ठीक है, और जो एग्जाम सेंटर होता है वहाँ पे भी जाकर के एग्जाम दिए, मतलब कॉलेज में भी इंटरनल और सेंटर पर भी जाकर के एक्सटर्नल, दोनों एग्जाम आप लोगों ने दिया है, कोई भी एग्जाम नहीं छोड़ा है। ध्यान से आप लोगों को समझना है, इसका मैं सॉल्यूशन भी बताऊंगा कि इसका उपाय क्या है, ठीक है। तो इंटरनल एग्जाम और एक्सटर्नल एग्जाम आप लोगों ने दोनों एग्जाम दे दिया है, लेकिन आप लोगों को चालीस नंबर से कम आ गया है, तब आप लोगों के result में promoted आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे किसी को देख सकते हैं, यहाँ पे जो टोटल नंबर दिया गया है एक छत्तीस है, इक्यावन है, छप्पन है, संतावन है, साठ है, इसका एक सब्जेक्ट में छत्तीस आ गया जो कि चालीस से कम है, तो ये आपको नहीं लाना है, ठीक है। हर सब्जेक्ट में चालीस से प्लस लाना होते हैं, जो कि अगर चालीस से कम लाओगे तो आपको promoted लिख देगा। अब promoted का मतलब है कि आप इस हर एक एग्जाम में शामिल हुए हैं। Promoted का मतलब होता है हर एक एग्जाम में आप शामिल हुए हैं, लेकिन कम पढ़ने के कारण या तो आप ज़्यादा नहीं बनाने के कारण कुछ भी रीज़न रहा होगा, उसकी वजह से आपको कम नंबर मिला और आपको आप क्या हो गया उसमें आपको कम नंबर मिल गया, तो इसलिए आप अगला क्लास में चल जाएंगे, लेकिन आपको पिछला वाला एग्जाम फिर से देना पड़ेगा। ये होता है promoted का मतलब कि आप लोगों ने सारा एग्जाम दे चुके हैं, ठीक है, और सारा एग्जाम देने के बाद किसी में भी आपका कम नंबर आ गया तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अगले क्लास में चले जाओगे, सेमेस्टर टू में चले जाओगे, सेमेस्टर टू का एग्जाम दोगे, लेकिन सेमेस्टर वन वालों के साथ आपको फिर से बैठ करके, सेमेस्टर वन वालों के साथ फिर से बैठ करके आप लोगों को एग्जाम देना पड़ेगा। और इसके लिए आप लोगों को एग्जामिनेशन फॉर्म भी फिर से भरना पड़ेगा, मतलब पैसा फिर से खर्चा हो गया एग्जामिनेशन फॉर्म भरने में, ठीक है। और फिर एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा और फिर आपको एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है। ये होता है promoted वाला students का कंडीशन। अभी आप सेमेस्टर टू का तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अभी सेमेस्टर वन में है टाइम, ठीक है, अभी आप सेमेस्टर टू का तैयारी कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जो students के result में फेल लिखा होता है वो क्या करेंगे, ठीक है। जो भी students के result में फेल लिखा होता है, आखिर फेल क्यों लिखा जाता है। देखो फेल लिखने का मेन एक ही मकसद है कि या तो आप इंटरनल एग्जाम में या तो फिर एक्सटर्नल एग्जाम में, दोनों एग्जाम में से कोई भी आप एक ऐसा सब्जेक्ट होगा जो आप एग्जाम दिए ही नहीं, वहाँ गए ही नहीं, आपका अटेंडेंस बना ही नहीं, आप चाहे एक ही नंबर क्यों ना लाते तो आपको promoted लिखता था, लेकिन उस सब्जेक्ट में आप वहाँ पे पहुँचे ही नहीं, ठीक है, तो इस कंडीशन में आपका फेल लिख देता है। अब यहाँ पे भी दो कंडीशन होता है कि आप इंटरनल एग्जाम में नहीं गए थे या एक्सटर्नल में नहीं गए थे। अगर आप एक्सटर्नल एग्जाम में नहीं गए थे तो आपका कोई ऑप्शन नहीं बचता है, आपको एग्जाम फिर से देना पड़ेगा, एडमिट कार्ड भी फिर से डाउनलोड करना पड़ेगा, आपको पैसा भी फिर से खर्चा पड़ने खर्चा करना पड़ेगा और सेंटर पर जाकर के एग्जाम आपको फिर से देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपका एब्सेंट कॉलेज में लगा है, यानी कि इंटरनल एग्जाम में लगा, अगर आप इंटरनल एग्जाम में नहीं गए तो वो आपका कॉलेज पर डिपेंड पड़ता है कि कॉलेज आपको फिर से एग्जाम ले सकता है या तो फिर कॉलेज अपने मन से आपका नंबर यूनिवर्सिटी को सेंड कर सकता है और आपका रिजल्ट में सुधार कर सकता है, ठीक है। ये कॉलेज के हाथ में होता है, लेकिन इसमें आपको कोई पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। बाकी सारा कॉलेज का अलग अलग रूल्स है, बट मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। तो फाइल में तो ये स्टूडेंट्स का आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इंटरनल एग्जाम में ही, ठीक है, इंटरनल में ही मतलब जो कॉलेज में एग्जाम होता है उसी में इसका एब्सेंट लग गया है। एब्सेंट मतलब या तो ये गए नहीं होंगे या तो फिर कॉलेज हो सकता है कि ऐसा किया गया होगा कि उसका मिस्टेक हो, हो गया होगा, ठीक है। तो इसका कॉलेज से ही सुधर जाएगा, इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं होता है। लेकिन जो promoted वाले होते हैं उसको एग्जाम देना पड़ता है और हो सकता है कि इनको भी देना पड़ेगा, तो ये कॉलेज से पता करना पड़ता है, ठीक है, ये कॉलेज से पता करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप कॉलेज हो, क्योंकि यहाँ पे इंटरनल एग्जाम है ना, इंटरनल एग्जाम कॉलेज का हाथों में होता है, अगर वो खुद से सुधार देगा तो आपका बहुत ही अच्छा हो जाएगा, नहीं सुधारेगा ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम लेगा तो कॉलेज में ही देना पड़ेगा ना, इसके लिए आपको पैसा खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है, ठीक है। हाँ, बशर्ते ये ध्यान में आप सभी को रखना है कि आपका एक्सटर्नल में अच्छे मार्क्स आए हों, एक्सटर्नल मतलब एग्जाम सेंटर पर अच्छे नंबर आए हों, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों जो पास है। अब देखो जो पास है वो क्या करेंगे, तो देखो जो पास है उसको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप सेमेस्टर वन में बहुत ही अच्छे नंबर से पास हो गए हैं, ठीक है। इसमें टोटल टेन पॉइंट्स का रहता है, ठीक है। उसमें से आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि फाइव पॉइंट फोर फाइव मिला हुआ है, मतलब आधा के लगभग मिला हुआ, आधा साल का सजा था। तो अगर आप पास हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप सेमेस्टर टू में चल गए हैं, एग्जाम दो, फिर सेमेस्टर थ्री में जाओ, इसमें कोई लोचा नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पास वाले आप सेमेस्टर टू में चल गए हैं और वहाँ पे आप लोग को क्या करना है, तैयारी करना है, आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।